हेलो फ्रेंड्स, आपने सिर और पैर वाले क्वेश्चन अक्सर एग्जाम्स में आते हुए देखे होंगे। क्वेश्चन में आपको सिरों की संख्या और पैरों की संख्या दी जाती है और आपसे गाय या मुर्गे की संख्या पूछ ली जाती है। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आरआरबी एनटीपीसी 2016 में पूछा गया था। उस क्वेश्चन को मैं आपको लेकर आया हूँ। तो यहाँ से देखिए क्वेश्चन क्या था। एक किसान के पास कुछ गाय और कुछ मुर्गे हैं, उनके सिरों की संख्या 48 है और पैरों की संख्या 120 है, तो किसान के पास गाय कितनी है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को हम एक ट्रिक के माध्यम से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर सिरों की संख्या दे रखी है, सिरों की संख्या दे रखी है 48। इसके बाद पैरों की संख्या दे रखी है हमको 120। इसको अब फ्रेंड्स ट्रिक क्या लगानी है, तो ट्रिक ये लगानी है कि पैर बटे दो माइनस सिर, यानी पैरों का आधा करके सिरों की संख्या को घटा देंगे तो जिसके ज़्यादा पैर होंगे उसकी संख्या हमें मिल जाएगी। तो अब यहाँ से देखिए पैर कितने हैं 120, तो 120 का आधा करेंगे तो 60 आ जाएगा और सिरों की संख्या कितनी है 48, 60 में से 48 घटाएंगे तो 12 आ जाएगा। जो अधिक पैर वालों की संख्या है, इसका मतलब ये किसकी संख्या है, गाय की। तो गायों की संख्या कितनी आ जाएगी 12। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ए हो जाएगा। यदि आपको मुर्गे की संख्या निकालनी है तो देखिए टोटल सिर कितने हैं 48, 48 में से 12 तो गाय हो गई, तो फिर बचे कौन, मुर्गे। तो मुर्गे कितने बचे, 48 में से 12 घटाएंगे तो कितने मुर्गे बचे 36। तो इस मुर्गे की संख्या आ जाएगी 36। फ्रेंड्स, ट्रिक अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट ट्रिक में। नमस्कार।